So hey guys and welcome back to another game play. तो guys God of War 2 game को कंटिन्यू करने वाला है इस वाले वीडियो में, और इसके बाकी सारे आपको पार्ट्स की प्लेलिस्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में भी मिल जाएगी, आप वहां से इसे इजीली एक्सेस कर सकते हैं। हमने जो लास्ट वाली वीडियो थी God of War 2 की, उसमें मेड्यूसा को किल किया था, काफ़ी खतरनाक बॉस फाइट थी वो तो, और उसकी पावर भी हमें मिल गई है। इस वाली वीडियो में हम देखने वाली खतरनाक वाली पजल को सॉल्व करने वाले हैं और आगे उसके जाने वाले हैं, तो बने रहिए। बाकी अगर आप इस वीडियो पर पहली बार आए हो या फिर इस चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूंगा आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। और यहाँ पर एक बहुत ख़तरनाक वाली पज़ल है, मतलब स्टार्टिंग में तो आपको बहुत सस्ती लगेगी, मतलब कि आप आराम से कर लोगे, पर जब धीरे धीरे आप इसमें ट्राई करते जाते हो एक लास्ट का पार्ट आता है वो बहुत मुश्किल है। फिलहाल तो हमें इस पिलर से इन लोगों को सबको ऊपर करना है। टोटल 4 पिलर्स है, इन सभी को ऊपर करते जाना है, उसके बाद हमारी एक पज़ल अनलॉक होगी। तो देखते रहिए। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि अगर आपको और किसी गेम पर वीडियो चाहिए, मतलब उसका गेम प्ले चाहिए, मैं उस पर भी वीडियो ले आऊँगा। और यहाँ पर अब ये नॉर्मली तो नहीं खुलती, पर अब हमें वो टाइम वाली पावर को यूज़ करना पड़ता है, उसके बाद से अंदर का जो गेट खुलता है। तो वो भाई लग जा, ये हुई ना बात, अब खुल जाएगा वो। अबे यार ऐसा नहीं करना था भाई, थोड़ा जल्दी करना है अपने को। कोई बात नहीं भैया, अब तो हो जाएगा ना। जी हाँ अब होगा। बहुत ही ख़तरनाक पज़ल है ये, सच कहूँ तो मज़ा भी आता है, पर बहुत ख़तरनाक पज़ल है, टाइम बहुत वेस्ट करवा देती है ये और दिमाग बहुत ख़राब करती है। बहुत से लोग अटक जाते हैं इस वाली पज़ल पे। कि इस गेम की मतलब सबसे hard puzzle God of War 1 game भी मैंने कंप्लीट किया है, पर उसमें इतनी हार्ड पज़ल कभी नहीं आई थी, ये सबसे हार्ड पज़ल थी। इसमें एक तो ये क्या होता है, अगर ये स्क्रीन पे ना जो कंट्रोल से इससे सही से लगता है कंट्रोल नहीं हो पाती, इसलिए इतनी हार्ड लगती है। हो सकता है अगर रिमोट से खेले या PS2 में खेले या फिर PSP में खेले तो उससे हो जाए, पर इसमें तो बहुत मुश्किल है ये पज़ल को सोल्व करना। और यहाँ पे 4 गेट दिए, चारों अंडर वाटर पज़ल के रूप में भी दिया थोड़ा बहुत, और ऊपर बाहर अलग उन पिलर्स को कंप्लीट करते जाना है। तो यहाँ पर अभी हमें एक शॉट में जाना था पूरी लाइन पे, अगर नहीं जा पाते तो अपना फिर से ट्राई करना पड़ता। एक पिलर यहाँ पर है, 4 पिलर दे रखे हैं इन्होंने, चारों को पहले ऊपर करना पड़ेगा, उसके बाद कुछ अनलॉक होगा। तो गाइस काफ़ी बढ़िया पज़ल है ये तो वैसे।
मज़ा आ जाएगा करके अपने को। तो भाई फाइनल वाला कहाँ है वो भी देख लेते हैं अपन। अब तीन तो हो गए लगता है फाइनल ना। इस साइड से तो अपन आए थे ना, इस साइड नहीं जा पाएंगे अपन। तो हो सकता है ये ब्रेक हो जाए, पहले यही करना था हमें, ब्रेक करना था बस। ये क्या हो रहा है पर? ओके सो यहाँ पर एक वो क्या चीज़ है, वो यहाँ पर एक लीवर है, कुछ तो होगा इस लीवर से, देखते रहिए। अब हो सकता है ये बाहर जाने का रास्ता हो इस पज़ल से बाहर, मुझे तो वही लगता है, क्योंकि ये पज़ल के मतलब चारों तरफ तो सारे गेट्स हैं पर वो सभी बंद है। वहाँ सामने एक रास्ता दिख रहा है, पहले उस साइड जाना है अपने को। वहाँ पर जो फाइट होगी वो भी बहुत तगड़ी है लगता है। अभी नहीं हुआ, अब हो गया फाइनली। शाइन करने लग गया ना वो, शाइन कर रहा है मतलब हो गया। अपन इस साइड नहीं जा सकते, वहाँ पर ही जाना पड़ेगा अपने को। यहाँ पर है एक और पिलर, ये पिलर जो है वो आसान नहीं है, इसी में तो टाइम लगता है सबसे ज़्यादा पिलर में। ये सबसे ज़्यादा दिमाग ख़राब करने वाला काम है। यहाँ पर अब थोड़े बहुत एनिमीज आ गए, पहले इनसे फाइट करना पड़ेगा। ये बेवजह की फाइट थी यहाँ पर, तो क्या ही कर सकते हैं, गेम है, सेटल डाउन तो करना ही पड़ेगा इन लोगों को। निकल साल है, इसको अपग्रेड करना पड़ेगा, उसके बाद ही कुछ पहले अभी तो नहीं कर पाएंगे, अपग्रेड करना पड़ेगा उसके बाद इसका जो एक बार में है ना अपन इन्हें फ्रीज़ कर पाते हैं। अभी थोड़ा टाइम लगता है इन्हें फ्रीज़ होने में, पर उसके बाद तो अपन एक बार में इसे फ्रीज़ कर सकते हैं। लगा अपन जब ये हथौड़े से मारते हैं ना तो अपने को रेज की पावर भी मिलती है। नॉर्मली अपन को बस ऑप्स मिलते हैं, रेज की पावर नहीं मिलती। ले भाई उसको फ्रीज़ कर लेने देगा, मुझे नहीं लगता है करने देंगे आसानी से। जैसा कि मैं सोच रहा था ये कुछ नहीं करने देंगे, ये कर सकते हैं ना अपन। बहुत देर हो गई भाई, तू रुक जा ज़रा, शांति रख, तेरे को बताते हैं। अरे यार अब तो हो जा, क्या यार होने ही वाला था, शिट। चल ख़त्म। वैसे भी हाँ इसको तो स्पेशल तरीके से मारेंगे, रुक जा तेरी तो सेटिस्फैक्शन यही तो है।
अरे भैया क्या किया तुमने, ये इतना फायर फायर कर दिया पूरा, कुछ समझ नहीं आ रहा है पूरा, बताओ कुछ भी पल्ले नहीं पड़ रहा है। एक तो जो मर रहा है उसके बाद भी अपने पास आके ब्लास्ट हो रहा है। कितने आओगे? अब तो मैजिक भी नहीं बचा, रेस बचा है पर ठीक है ना, रेस को ख़त्म कर दो अब। और अभी क्या सकते हैं अपन, ये सही साथ लगता है, सेटिस्फेक्शन आ जाती है एकदम। हाँ इसको ऊपर करना है ना इस लीवर से। ये पिलर सबसे ख़तरनाक होने वाला है क्योंकि इसमें लगा है टाइम स्टैम्प। अपने को इसको टाइम के अंदर ही फटाफट अपने को इसके पार होना पड़ेगा। अगर उसको मिस कर दिया तो फिर से पजल चालू करना पड़ेगा। चल भाई किधर जाना है अब, रास्ता उस साइड है ना, ऊपर की साइड। इस बार अब ऊपर जाना है और ऊपर से जंप करना है। बहुत मुश्किल पार्ट है, मुझे इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। वैसे तो मैंने इसे डिलीट कर दिया इतना पोर्शन, पर इसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग गया था मुझे। एक बार मैं जंप ही नहीं करता उस साइड, हमने को है ना चारों खंभों पे जंप करके जाना है। और इन कंट्रोलर्स में बहुत मुश्किल है। और ये पिलर तो नीचे ही आ रहा है सीधे, ये और भी हार्ड पार्ट हो जाता है इसका। ठीक अब हो जाएगा। और ये फाइनल वाला था। यहाँ पर भी कुछ, अबे यार यहाँ चेस्ट है ना, मेन पोर्शन तो वो वाला था। हो जाए बस मुश्किल से, नहीं तो बहुत मुश्किल है, ये नीचे गिर जाता है फिर से पूरा चारों तरफ घूम के आना पड़ता है। और एक बार में जंप भी नहीं करता है ढंग से। इधर मिला है गोरगन, मिल जाती तो और बढ़िया रहता। वो जाना चाहिए भैया, वो जाना चाहिए। ओ thank God हो गया, चलो ठीक है। हेल्थ की भी ज़रूरत थी अपने को, हेल्थ भी मिल गई है। यहाँ पर क्या सीन है अब, ये कैसी जगह है? ये भी अजीब जगह है भैया, बहुत अजीब जगह है ये। यहाँ पर फुटबॉल टाइम आ चुका है भैया, इनको निपटाते हैं फटाफट। ये क्या कर रहे हो भाई तुम साले वन, मर नहीं रहे भाई एक बार में। पहले साले तुम फटाफट निपट जाते थे, तुम्हारी तो भैंस की। इनसे तो फुटबॉल खेलने में मज़ा आता भैया, मज़ा ही आ जाता है।
Let the rage of the Titans fuel your blade, Kratos.
नहीं तो चक्री घुमा दो, पिट्टी करो। ओ भैया ये क्या हो रहा है नीचे? अब जा पाए ना, पीस जाएंगे पूरा, निपट ही लेंगे। क्या करना है अब? ओ भाई प्रेशर लगाना है। अबे जाने का रास्ता कहाँ है अब? ये कब तक चलता रहेगा?
फिर से वही, फिर से वही। काहे को बाहर जाने का रास्ता भी बता दो, इधर से जाना है भाई। ऑप्स भी नहीं मिल रहे अब, लगता है इन लोगों को मारना भी से भी कोई मतलब नहीं है अब। तो ऑप्स तो मिल जाते हैं ना, मैजिक ऑप्स। हाँ हो सकता है उस साइड से जाना हो, और कैसे जाएगा यार, छोटी सी जगह। हाँ अब जाएगा, थोड़ा वेट करना पड़ा अपने को, पर पहुँच गए। यहाँ क्या चीज़ है? बैट्स। ले भाई मैजिक भी नहीं है क्या बे, सस्ते टाइम पे मैजिक ख़त्म हो गया। कल तो भी काम चलता है यहाँ तो। एक और बची है वो उड़ रही साली, तो तुम फायर करने वाली हो। कहाँ गिर गई वो वैसे? ये बहुत मुश्किल रह जाता है कभी कभी इन लोग इन पे पट्टियों पर चढ़ना, कंट्रोल नहीं कर पाता इस मोबाइल स्क्रीन पर। ले भाई गिरते गिरते बचा। ओ मैजिक चाहिए ना अपने को, मैजिक लेते हैं भैया। कब कौन सा फाइट दे दे इनका क्या भरोसा। यहाँ पर भी कुछ तो है, ये लग ही रहा था मुझे। मिनियोटर फिर से छुपा पड़ा साला यहाँ पे। तेरी तो भैंस की। तो भैया भाई कितना तरीके से वो वार कर रहा है, कितने तरीके से चला रहा है वो। वो बेड से अलग नहीं मान रही है, छोटी मोटी आ गई आसपास। ये भी चक्री घुमाता है। ओहो क्या हुआ फिर से फेल? क्या एक बटन दबाना रहता वो भी नहीं दब पाती, बताओ। ये तो ऐसा ही नहीं पड़ गया, मुझे लगा मारना पड़ेगा स्पेशल अटैक से ही। बच्चा था ये तो रे, इससे क्या डर सकते हैं अब अपन। हमें गेम नहीं सेव करना, दूर रहो। हड्डियाँ पड़ी है फिर से, लगता है जग जाएंगे। ये हड्डियों का अलग सिस्टम दे दिया साले, जग जग के मरते, वो भी दो बार मारना पड़ता है। बोला था मैंने जगेंगे। थोड़ा खाओगे बच्चों? हाँ थोड़े से मारने पर रेज मिलता है, एक स्पेशल पावर है। वो रेज चाहिए तो अपन इसका यूज़ कर सकते हैं। देख भाई देख, वो डबल जुड़ गया, वो एक तो हवा में उड़ गया और ख़त्म। और कोई आ रहा भी, आ जाओ जल्दी से, टाइम है तुम्हारे पास। सीढ़ियाँ, गोल वाली सीढ़ियाँ। कहाँ चला गया भाई? हाँ दिख रहा है, दिख रहा है। कैमरा एंगल अजीब सा बिठा दिया था उन लोगों ने।
बंदे को कुछ दिखे ही नहीं, तुम बंद ही कर दो, पूरा ब्लॉक कर दो उसका व्यू, कंफ्यूज हो जाए बेचारा। फिर से सीढ़ियाँ नीचे आ रही है। ऐसा God of war 1 में भी एक बार हुआ था, बस एक बार हुआ था और ये सेकंड टाइम हो रहा। गुड। अब यहाँ पर उसे यूज़ करना है ना जो अपन ने फ्लेन से ली थी मैजिकल। बताओ उसके लिए अपने को इतना घूम के मेडूसा का टेम्पल पार करना पड़ा और इतनी सारी चीज़ें कंप्लीट करना पड़ी, बस एक वो जो भी उसकी शोल्डर पर पहना है उसके लिए, उससे बस उसे तोड़ना था। ऐसे भी तोड़ सकता था ना, कुछ भी यार। और एक तो इतना धीरे चलता है इस पर, पूछो ही मत। अब लगता है कुछ नया चैप्टर चालू होगा, बहुत देर से अपन एक ही जगह पे घूम फिर रहे हैं, कुछ नया लाना चाहिए इनको लोगों को। अबे तुम तो साला आते ही से ठोकने लग गए, वो घोड़े अलग उधर दूर परेशान हो गए बेचारे। और कौन आ रहा है? आ जाओ जल्दी से। अरे अबे साले हम वो डीप फ्रीज हो जाएगा क्या? अबे टाइम वेस्ट करवा दिया तुम लोगों ने। आर्चर सबसे घटिया लोग आते हैं साले, उन दूर से मारा करते हैं, परेशान कर देते हैं पूरे। पहले आर्चर्स को ख़त्म करना चाहिए मतलब। अब वो फ्रीज भी नहीं होगा जल्दी से। मेडूसा की पावर भी है तो क्या काम की फिर अपने पास, जब कोई बंदा मर ही नहीं रहा अपने से। तुम्हारी बेस के साले परेशान कर, वो उधर दूर भी आर्चर्स, तभी तो इतने सारे तीर आ रहे हैं। स्विंग करना फिर से, स्विंग, चलो स्विंग मोड ऑन कर दो फिर। गिरा ऊपर से, अबे फिर से स्विंग, पूरा झरने वरने चल रहा है यहाँ पे, अजीब सी जगह ये तो। ओ भाई साहब सही, अब एक और आ गया तेरी भैंस की। मर के था क्यों नहीं जल्दी से भैया? अब एक साथ ख़त्म हो गए। गुड, ये बढ़िया था भाई, सब एक साथ ख़त्म हो गए। मुझे लग ही नहीं रहा था ये सब एक साथ ख़त्म हो जाएंगे। ओ भाई कहाँ पे आ गए अब? एक और स्टेच्यू में से कुछ निकल रहा है। तो आज के लिए इतना ही, अब हम इसे नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।